नए वीडियोस की अपडेट पाने के लिए चैनल की बेल आइकेन पे त्लिक कीजिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे सब्सक्राइब बटन को दबा के आप सब्सक्राइब कर लो और घंटे का आइकोन को दबाना मत भूलिए ताकि चैनल के सब वीडियो के अपडेट सबसे पहले मिले आपको अलो दोस्तों फिर सब सब्सक्राइब अच्छे होंगे घर पे होंगे और सेफ होंगे दोस्तों आज का हमारा टॉपिक जो है वह बहुत अच्छा है इंपोर्टन्ट है कि कौन सी ऐसी बाते या चीज़े हैं जो आपने दुबई में नहीं करनी हैं इसके पहले भी मैंने का आ रहा है टावल करके तो उनको अगर यह बाते पता नहीं हो गलती से उन्होंने यह चीज़े किये तो उनको यहां पर जो है मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है या उनको फाइन लग सकता है ठीक है तो यसी कौन सी बाते हैं कौन सी चीज़े हैं जो आपने यहां पे नह जो नहीं कर सकते हो अगर आपको रोड क्रोसिंग करने टाइम अगर यहाँ पे पकड़ा गया पकड़ा पकड़ा अगरे जाता है तो यहां पर आपको 400 प्लश की लिए शुरू है तो अगर सामने कोई बंदा रोड प्रोसिग कर रहा तोaya, उसको करने तो आपने उसको follow नहीं करता है, तींकि जो आपको बंदा पकड़ता है, जो आपको find देता है, वो civil dress में होते हैं, यो आपको पता भी नहीं चलेंगे, यह वो लोग कि वहाँ पर खड़ा है वह आपके पास आएगा रिस्टेट फुली आप से बात करेगा आपका जो भी पासपोर्ट है वीजा है या जो भी इमरेट्स आइडी है वह आपको पूछेगा और उसके उपर जो है आपको फाइन लग जाएगा ठीक है उसके बाद है कुरी करना करता है देखो मेरा काम है आपको काफी सारे लोग ऐसे दिमांगे रख लिए और एक होता है न समझें दो किसी मौन मेंा चले भी कहीं पे सुपर्केट में चलेगे और intel इसको मैं भी किसको क्या पता चलेगा तो इस तरिके से नहीं करो बस कहीं ब BIG जाते ओ तो यहांँ पे देखो सब तरफ कीश्टीवी जो है वहोते हैं तो इस तरी के से चोड़ी से आपने दूर रहना है ठीक है यहां पे गलती से भी नहीं और आप अगलंती से भी पड़ा गया तो भी आपके लिए यहां पर प्रॉब्लम हो सकती आपको जहां पर जुर्माना है तो वहां पर जुर्माना हो गया तो वह घवराकर उसने क्या किया वही जो है उसी टाइम नीचे फेक कर उसने बुझाने की कोशिश की तो उसका दूसरा जुर्माना हो उसी टाइम हो गया क्योंकि उसने वह तरीके से यहां पर होता है दोस्तों उसके बाद इंपोर्डन पॉइंट है दोस्तों आपका के से भी नेचर हो जगडालू नेचर हो शां साइलेंट कंट्री है यहां पर आपको शांती मिलेगी शांती मतलब कहीं पर भी जाओ आपको साइलेंट मिलेगा यहां पर जगडा करना आउची आवाज में बाते करना रोडों पर इसे किसी के साथ आप जगडा नहीं कर सकते हो ठीक है इसमें भी आपको प्रब्लम हो सकत यहां पर हर किसी बंदा अपने काम में जो है वो बिजी रहता है वो लोग एक दूसरे के साथ इस तरीके से जगड़ा कोई करता नहीं इवन यहां पर हौन भी नहीं देते हैं हौन बजाना कार में ठीक है इसको यहां पर गाली देने समझ जा जाता है ठीक है तो यहां पर आप ऐसे चल रहे हो कुछ आपको कुछ पढ़ा हुआ दिखाई दे आपको उठाना नहीं है आपने क्योंकि आप उस टाइम भी आप थोड़ा सा प्रॉब्लम में फश सकते हैं ठीक है क्योंकि हो सकता है वह उल्टी सीधी चीज हो कुछ और उसके वज़े से आपको प्रॉब में एक दिन में बहुत साले पहले की बात है में रोड के साइड में बस टॉप पे खड़ा था वहां पे एक वैलेड गिरा था किसी का तो वहां पे तक्रिवन मेरे साथ और पांच यह लोग थे जो टैक्सी का इंतिजार कर रहे थे ठीक है तो बस यह टैक्सी का तो वह वो ले टैक्सी से एक बंदा उत्रा उसने वह वैलेट उठाया और उसने सब के तरब देके स्माइल दी सबको पता चल गया वस यह कि यह इसका वैलेट था वह ढूंटे ढूंटे वहां पर दोस्तों यह है चेंज यह है यह है मतलब यहां पर इस सेकुरिटी यह जो बोलता है इसी वज़े से यहां पर यह किसी और के जंजट में कोई नहीं पड़ता है इस तरीके से काफी चीज़े और भी यह मैं इसका एक और भी पार्ट जरूर बनाऊगा दोस्तों तो यह पॉइंट आप देहान में रखिए कि कि किसी भी अन्नोन चीज़ को आपने हाथ यहां प आप में नहीं रखना है इसके लिए भी बहुत बड़ा आपको फाइन यहां पर पे करना पड़ सकता है दोस्तों काफी सारे सॉफ्ट्वेर्स आते आज कल अप्लिकेशन आते जिसका यूज करके आप देख सकते हो मगर यहां पर यह सारी साइट जो है वह बैन है अगर इस चैनल को इलिए शायद लोगों को पता होगा नहीं पता होगा तो मैं बताना चाहता हूँ वीपिय नाम का एक Saft-ूस एप्लिकेशन्स होता है मोबायल में तो वह काफी लोग यूज करते है वीड़ियो ऊडियो पॉलिंग करने की लिए जो जो भी कुछ applications नहीं चलते तो वो चलाने के लिए तो यह VPN होता है virtual private network इसका long form होता है काफी सारे लोगों को पता है यह काफी सारे शायद लोगों को पता नहीं होगा जिनको पता नहीं है उन लोगों ने इंस्टॉल नहीं करना है क्योंकि यह VPN इंस्टॉल करना या यूज करन यूए में illegal होता है इसका fine पचास हजार दिरम है अगर आप पकड़े जाते हो VPN के साथ तो ठीक है पचास हजार मतलब कितने होगे count कर लिजिए दिरम में कितने होते है तक्रीबन इंडियन रूपीज में अगर count किया जाए तो वो होते है दस लाक रूपीज ठीक है तो VPN आप यहां पर travel कर रहे हैं दुबई के लिए और आपके मोबाइल में अगर कोई recording software है application से तो उसको तुरंत निकालिए फिर ही यहां पर यहां पर यह application लीगल नहीं है उसके बाद अगर आप यहां पर आते हो रिंटा कार लेते हो या आपका international life sense लेके अगर रिंटा कार ले स्पीड से आपने वहां पर गाड़ी चलानी है मैं एक्जामपल की तोर पर बतारा चाता हूं नॉर्मली जो शेक जाज़रोड है वह 120 तकरीब होता है मैं एक्जामपल बता रहा हूं ठीक है तो वहां पर आप जो गाड़ी है आपकी वह 60 से नीचे भी नहीं चला सकते हो औ इसके बाद रेड लाइट मतलब रेड सिंगनल आपने जंप नहीं करो है तो गलती से भी आप जंप नहीं करो इसके लिए भी बहुत बड़ा जूर्माना है यहां पर आपकी कार जो है वह 30 डेस के लिए पॉंड होती है 12 यहां पर आपको ब्लैक पॉइंट्स लग जाते है उसके बाद अलग से फाइन भी होता है मतलब बहुत पड़ी गलती यहां पर समझी जाती है अगर आप रेड सिंगनल को क्रॉस करते हो तो ठीक है इसका भी एक एक उस टाइम पहले की बात है एक यूरोपियन बंदा था उसने रेंट कार ली ठीक है टुरिस्ट था हो और उ वन टू हंड्रेट के आसपास उसने गाड़ी चलाई यह इतनी फास ठीक है तो उसको लगाता चालीज बार कैमेरा ने कैच किया है सोरी थर्टी थ्री बार तो उसको जो है वह जुर्माना लगाता तकरीबन एक लाग तीस हजार धिरम के आसपास तो काउंट किजिए एक ल 24-20 मिनिट के टाइम में ही इतना जुर्माना बहना पड़ा दोस्तों उसके बाद का पॉइंट यह है दोस्तों यहां पे अगर आपको कईकन देखा जाता है तो हमारे यहां पे नॉर्मली क्या होता है एक्सिदेंट होते ही उस बंहें को उठाया जाता है ह Laud लेने के लिए यह तरीक से यहां पर नहीं है जो भी अथरीटी है पुलिस वहां पर आएगी एंबुलेंस वहाँ आएगी और वही जो है वो फुच्टास करते हैं ठीक है यह भी शायद काफी लोगों को पॉइंट नहीं पता होगा इसके बाद अगर आपने marriage नहीं किया है, कोई couple है यहां पे, तो यहां पे without marriage के वो आप एक room में share नहीं कर सकते, एक hotel में वो लोग साथ में नहीं रह सकते, एक flat में वो लोग साथ में नहीं रह सकते, legal तरीके से, अगर पकड़े जाते हो तो आपको fine जुन्माना भरने की भरन पड़ सकता है, ठीक है, अभी काफी सारे लोग इसके सारे comment करेंगे, हमने दो काफी हो को देखा है, भाई मैं जो reality है, वो आपको बताता हूँ, पकड़े गए तो जुर्माना होता है, वो लोग जो भी रह रहे हो, शायद होते, चुपके से रह रहे होंगे, ठीक है ना, त रह सकते हो, कोई issue नहीं है, आप legal तरीके से यहाँ पर रह सकते हो, उसके बाद यहाँ पर दोस्तो रिस्पेंट आपको करनी है, सब लोगों की, सब religion की, country की, हर चीज़ की, यह इंडिया नहीं है, कि आप यहाँ पर आए मूख फो खोला, और कुछ बख दिया, ठीक है, यह यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ काम को जो है, important दी जाती है, काम करो, salary लो, खुश रहो, अपने घरवालों को खुश रहो, यहाँ पर आके कोई politics नहीं करो, किसी religion के खिलाफ नहीं बात करो, किसी particular आदमी के खिलाफ कुछ बात नहीं करो, politics के उपर कुछ नहीं बात करो, इस country क यहाँ पर कुछ नहीं करना है, बस और बस आपने अपने काम पर ध्यान रखना है, यह बाते भी आप यहाँ पर करते हो, तो भी आपको यहाँ बहुत बड़ा जुर्माना, बहुत बड़ी मुसीबत आप खुद बुलाओगे अपनी तरफ, ठीक है, उसके बात का point है दोस् किसी बंदे का, किसी पर्सन का, तो पहले उसके permission लो, किसी पर्सन की अगर वीडियो निकाल रहे हो, तो पर्मिशन लो, without permission अगर आप किसी की भी photo या वीडियो निकालते हो, तो भी आपको यहाँ पर fine तो होगा, जेल भी हो सकती है, यह थोड़ा सा देखिए, उसके बाद क का point है, यहाँ पर fraud करना बहुत, fraud यहाँ पर fraud में आपने नहीं फसना है, ना खुद करो, ना खुद कोई कर रहे तो उसको अब जाके शैमिल हो जाओ, अगर यहाँ पर fraud करते हो पकड़े गए, तो आपको lifetime बैन तो लगता है, जेल होती है, fine भी लग जाता है दोस्तों, तो इसमें अगर आपको लग रहा है, यहाँ पर ट्राविल करने के बाद यह बंदा थोड़ा सा fraud टाइप का है, उसके साथ भी नहीं जाओ, उसे जो करना है करने तो उसको समझाओ, चाहे तो आप, आपने कुछ नहीं करना है, ठीक है, उसके बाद अगर आपके account में पैसे अगली वाली party को दे सकते हैं, अगर आप यह थोड़ा सा seriously low हैं, इस बात को यह बहुत serious माना जाता है, अगर आपके balance में, account में balance नहीं है, तो आपने check किसी को भी नहीं देना है, और last but not in list, यहाँ पर आप जब भी कोई कार में travel कर रहे हो, तो seatbelt यूज करना बहुत important है, ड साथ में बंदा बैटा है, उसने भी seatbelt यूज करना है, वो भी अगर आप seatbelt नहीं यूज करते हो, तो भी आपको यहाँ पर find लग सकता है, ठीक है, seatbelt must है यहाँ पर, even आप taxi यूज कर रहे हो, तो भी आपने seatbelt compulsory है, without seatbelt आप यहाँ पर travel नहीं कर सकते हो, वीडियो अच्छ सब्सक्राइब नहीं किया चानल को तो सब्सक्राइब दो कर लीजिया, ऐसे वीडियो आपको आउर भी तेखने मिलेंगे, ठीके दोस्तों